नमस्कार आप देख रहे हैं मात्रिभूमी मैं हूँ आपके साथ शोबना यादव मात्रिभूमी की शुरुआत इस समय की बड़ी ख़बर से और बड़ी ख़बर ये कि कोरोना को लेकर प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने शाम 6 बजे बैठक बुलाई है इस बैठक को लेकर कॉंग्रेस ने ना जाने का फैसला किया है अकाली दल ने भी बहिशकार का एलान किया है लगातार सत्तापक्ष का ये कहना है कि विपक्ष कुरोना को लेकर बहस से भाग रहा है और आप कॉंग्रेस और अकाली दल रानमंत्री नरेंद्र मोधी के द्वाला बुलाई गई सुर्दलिय बैठक का हिस्ता नहीं होंगे शाम 6 बजे पिए मोधी ने कॉरोना पर सभी दलों की बैठक बुलाई है लेकिन कॉंग्रेस और अकाली दल ने इस बैठक में शामिल होने से इंकार किया एक तरफ कॉंग्रेस लगातार हमला पर रही है केंद्र सरकार के उपर कोरोना के मैनेजमेंट को लेकर वैक्सीन के बद इंतजामी को लेकर और अब जब कोरोना पर सरभी दलिय बैठक बुलाई गई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के द्वारा कॉंग्रेस और अकाली दल ने भहिषकार का एलान किया कॉंग्रेस पी-म की बैठक बहिस्ता नहीं लेगी अकाली दल का भी कहना है कि बैठक में नहीं जाएंगे खटके का ये एलान सरभी दलिय बैठक शाम 6 बजे त्रणमूल कॉंग्रेस के सांसत भी बैठक में शामिल नहीं होंगे तो कॉंग्रेस त्रणमूल कॉंग्रेस और अकाली दल त्रणमूल कॉंग्रेस और अकाली दल ने इस बैठक का हिस्सा ना होने का फैसला लिया है हमारे साथ हमारे सही होगी प्रशान जुड़ रहे हैं जादा जानकारी लिए हुए प्रशान जैसे कि मैं अपने दर्शकों से भी बार-बार कह रही हूँ कि कोरोना के मैनेजमेंट को लेकर लगातार हमलावर रहा विपक्ष खास तोर पे कॉंग्रेस और अब जब सर्वदल यह बड़ी ही अजीब स्थिति है क्योंकि कोरोना को लेकर और वैक्षिन नीती को लेकर सरकार की कॉंग्रेस और तमाम विपक्षी पार्टिया लगतार हमलावर रही है राहुल गांदी खुद काई बार यह ट्वीट करते रहते हैं कि वैक्षिन की कमी है लोगों को उसका समभवते प्रदानमंत्री निराकरन भी करेंगे। उसमें आप कॉंग्रेस की तरफ से ये फैस्दा लिया गया है कि कॉंग्रेस बैठक में नहीं जाएगी। Central Hall में सभी सांसदों के साथ एक बैठक करनी चाहिए ना कि किवल पार्टियों के नेताओं के साथ ये उन्होंने आधार इस बात को बनाया है लेकिन एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि Congress Party एक तरह से जो Pegasus का मामला आया है जो जासूसी कांडाया है उसके विरोज सरूफ हम ये कह सकते हैं कि जो प्रधानमंत्री के बैठक बुलाई गई है उसको अब वो आगे ले जा रहे है और इस बैठक में भी नहीं आ रही है Congress Party उसके अलावा अकाली दल भी इस बैठक में नहीं आ रहे है उनकी बास समझी जा सकते हैं क्रिशी कानूनों को जब तक सरकार वापस ने लिए जाहिर सी बात है आप पेगेसेस मुद्दे को अलग रखिए कोरोना के मुद्दे को अलग रखिए अब जब मंच मिल रहा है तो वहां अपनी बात रखिए राजनीती मत करिए आगे बढ़ेंगे कोरोना को लेकर देश में लापरवाही भी कम नहीं है पहले घूमने वालों की भीड सामने आ रही थी अब देश के अलग-अलग अलाकों में वैक्सीन लेने वालों की ऐसी भीड जुट रही है कि सोशल डिस्टेंसिंग से लेकर तमाम करोना नियमों की धजिया उड़ाई जा रही है ये आपके सामने छे तस्वीरे हैं अलग-अलग राज्यों की तस्वीरे भी हमने आपको दिखाने की कोशिश की गाजियबाद की तस्वीर देखिए मध्यप्रदेश में इतनी भीड कोई सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं मध्यप्रदेश में भी सिती लगबग ऐसी ही है मध्यप्रदेश के तमाम शेहरों की तस्वीर हम आपको दिखा रहे है चतरपूर हो, धार हो, कटनी हो, राजगर हो सब जगे भगदर का माहौल, ऐसे कैसे कुरोना की तीसरी लहर को रोका जाएगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं और पॉन्ट वीडियो कांड में गिरफतार राजकुंद्रा को 23 जुलाई तक पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है बड़ी खबर आज दोपहर को राजकुंद्रा को कोर्ट में पेश किया गया था जिसके बाद आदालत ने उन्हें हिरासत में भेजा पॉलिस पुश्टाच में राजकुंद्रा ने माना है कि पॉन्टोग्राफी के कारोबार से उनकी अच्छी कमाई हो रही थी अब पॉलिस राजकुंद्रा को बाकी आरोपियों के सार बिठा कर पुश्टाच करना चाहती है वहीं इससे पहले राजकुंद्रा का वो वाटसेप एकाउंट भी सामने आया है जिस पर पॉन्ट फिल्मों के कारोबार से जुड़ी हुई सारी बाते होती थी एच अकाउंट्स नाम के ग्रुप से सारी डील होती थी चाहे एक्टरेस की हाईरिंग हो या फिर कारोबार में नफे नुपसान की बात इस ग्रुप के पांच मेंबर्स हैं पॉन्ट रैकेट में आरोपी और एक्टर गैना वशिष्ट ने अपने उपर लगे आरोपों पर सफाई दी है पर अपनी बात रखने के लिए सबसे पहले तो आपसे जाना चाहेंगे कि राज कुंद्रा की गिरफतारी हुई है इस पर आपका क्या कहना है उसी केस में गिरफतारी हुई है जिसमें आपको गिरफतार किया गया था फिलाल आप जमानत पर है अमरतियों जे हमें एक बात कहना चाहूंगी कि यह सारी फिल्में, एरोटिक फिल्में हैं, जो भी राज ने और सबने बनाई हैं, कोई भी फिल्म पॉन की कैटेगरी में नहीं आती है, इन चीजों को मैनुपिलेट ना किया जाएं, जिस तरीके से यह लोग कह रहे हैं, कि यह पॉन फिल्म से हैं, यहां पर सारे लोग एक टीन के अबव हैं, सबको यह सेंस है कि पॉन फिल्में क्या होती हैं, और कौन से फिल्मों को पॉन कहा जाना चाहिए, और कौन से फिल्मो पेले फिल्म को देखा जाए उसे मोका तक नहीं मिलता है कि अपनी बात को प्रूफ कर सके तो मुंबई पुलिस ने जो गिरफतारी की थी उसमें उनका ये आरोप था कि लड़के लड़कियों से असलील हरकते करवाई जाती है प्रॉपर एक सेक्स शूट किया जाता है और ये पॉंड के करेगरी में आता है इसके बेसिस पर गिरफतारियां की गई है इस पर आप क्या कहेंगे आपकी बिरफतारी इस मामले में हुई आप राजकुंद्रा से मिली है राजकुंद्रा को कब से जानती हैं आप कि मैं इस पर जादा कॉमेंट नहीं करना चाहूंगे क्योंकि तिलनाओ मुझे नहीं पता है कि क्या क्या चीज़ें यह वक्त आएगा तो मैं इस पर जरूर बात करूंगी फिल्हाल हम लोग सिर्फ बाते करते हैं क्या लिगेशन लगी और क्या केस हैं बिल्कुल यह जाना जैसे भी ऐलिगेशन बहुत दो लोग लगा रहें इस पर आपका क्या कहना है किती सचाहिए इसमें आम रिखते हूं जो सचाहिए है कि मैं शूट पे तो थी नहीं ना मैंने कोई ऐसा कोई शूट करवाया है ना मैंने किया है मैंने नॉमल फिल्में बनाई है जैसे सारे मे सारी चीजदा और समने का समय करता है तो उसमें किया होना है सब कुछ उन्हीं क्या होता है मैं तो सिर्फ एक एकटर को सेट पर मिलती हूं जب उब कर, का रियार होके मेरे सामने आता है, वाले रो फोटिज है ट्राइं प्राइंश पूरे रॉर्व्टेज ऑडाओ अहूच हुआ बिहाइंड दा सीन क्या हुआ सब कुछ है वो वो क्यों नहीं शो कर रहे हैं मुझे बताइए कौन से एक्टर रुप्य अगर प्रेशर डाला गया हो तो कैसे एक्स्पेशन दे देता हुए हमें यह बताएं कि यह जो इरोटिक यह बता देते हैं मेरा आखरी सवाल यह है कि जो यह पूरी मुंबई पुलिस की जांच चल रही है क्राइम ब्रांच की जांच चल रही है आपको भी जमानत मिलने में काफी जादा वक्त लगया आपने कई बार अपील की कोट में और अब कोट में देरे मामला जाएगा चार्शिट दाखिल हो चुकी है तो इसको किस तरह से देखती है क्या लगता है कि आपको इसमें न्याए मिलेगा और यह मामला किस तरह से आगे बढ़ता हो देख रही है आप अमरत्यों जे मुझे पूरा यकीन है अपने जिडिशरी सिस्टम पे मुझे जरूर नयाए मिलेगा क्योंकि बेसिकली ऐसा कोई केस ही नहीं बनता है और ना बनना चाहिए क्योंकि ना तो कोई एक्टर फोर्स किया गया और ना मैं सेट पर मिली जैसे स्टोरी बन रही थी कि मुझे सेट से उठाया गया है आप शायद पता होगा चार तारी को जिन लोगों पूठाया था सेट से उनको पाच अफ्वाट समध कि वूमेश कामत नाव 치 ग्यों है को हां इंडिया हेड होता असला बिजनेस्मन आहे राजकुंद्रा यांचा कंपनी मधे एक इंडियाचे ओप्रेशन्स बगाईचा कि यांची जी कंपणी आहे राजकुंद्रा यांची वियान नावाची तैंसे का केंद्रीन नावाची कंपणी जी टायप होता केंद्रीन नावाची कंपणी जी ही लंडन स्थी टाहे आनि राजकुंद्रा यांची जी ब्रदरिन लौँ अहे बहि नी कड़ून जी ब्रदरिन लौँ अहे तैंसे कंपणी ओन करता थ। किंद्रीन लेंड़नसी घि री कंपशनी सर्वाइप कॉंटेंट क्रीएशन' प्रवसी सर्वापरे शॉला अप्रेशन्स आप सोचा handlar कर सकते प्राक EPS प्रेस कॉंफरेंस भी हमने आपको सुनाई मराथी में वो बोल रहे हैं इसी को लेकर हमारे साथ हमारे तीन साही होगी जुड़ रहे हैं जितेंद्र दिक्षित सूरजोजा और मृत्यूंजे सिंग अभी गहना वशिस से आपने बात की उस पर भी हम बात करेंगे लेकिन पहल से पूछता जो है अब शुरू होगी कल रात को ही उनको मुंबई पुलिस की क्राइम रांज के दफ्तर में बुलाया गया था और उसके बाद उनको देर रात गिरफतार घोशित कर दिया गया और आज दोपहर को उन्हें मुंबई के किला कोट में पेश किया गया है और 23 त गिरफतारिया हुई थी और 6 महिने तक मुंबई क्राइम रांज रुकी मुंबई क्राइम रांज अपना होमवक कर रही थी सबूत जुटा रही थी और जब मुंबई पुलिस के हाथों पुखता सबूत आ गये और मुंबई पुलिस अपना होमवक पूरा किया उसके बाद उनका यही कहना है कि पॉन फिल्मों और बोल फिल्मों में फर्क होता है आप खुद वो फिल्में देखिए क्या पुलिस के पास वो पूरी फिल्म का रौ डेटा मौजूद है जिस आधार पर अब राजकुंद्रा की भी गिरफतारी हुई और कई गिरफतारियां आगे हो देखिए निश्य तोर पर गहना वसिष्ट इपना पख रखा है और हर कोई जब अपना पक्ष रखता है तो अपनी नजरीय से अपनी कहानी पेश करता है मुंबई पुलिस अपना पक्ष रख रही है अन्तमें कोट तै करेगा की यह क्या है लेकिन आपको बता दें की जो नए कलाकार होते हैं, इस्पेशली महिला कलाकार जो होते हैं, इनको प्रलोभन दिया जाता है, इनको आमिश दिया जाता है, कि आपको एक अच्छी वेब सीरीज हम दे सकते हैं, या कोई शॉर्ट स्टूरीज में आपको हम अच्छा ब्रेक दे सकते हैं, ऐसे करके आप उ त्रांसलेशन दिरे-दिरे, सेमिन्यूड और फिर फुल नूडिटी के तरफ वो पिक्चराइजेशन जाते थे जिसमें ये महिला कलाकारों ने अपूज किया था और इनी में से कुछ क्राइम ब्रांच के पाई थी जिसके वज़ा से ये गुना दाखिल हुआ था इस गुनहे का तपास करते हुए आज तक राधर कल तक क्राइम ब्रांच ने नौ आरोपियों को अरेस्ट किया है इसमें ऐसे कुछ प्रोड्यूसर्स पाए गया है कि जो इन टाइप की जो पॉर्नोग्राफिक फिल्म्स होती है चोटी-चोटी क्लिप्स होती है उसको फुली प्रोड्यूस करवाते हैं इसमें जैसे रोवा खान को अलड़ी अरेस्ट किया है उनके हजबन को भी अरेस्ट किया है गैना वशिष्ट को अरेस्ट किया है तन्वीर हाश्मी को भी अरेस्ट किया है उमेश कामत नाम के एक बंदे को भी अरेस्ट किया है जो फर्द कुंद्रा जो की एक मुंबई के बिजनसमन है उसका और डिटेल इन्वेस्टिकेशन करते हुए ऐसे पता चला कि इनकी राज कुंद्रा इनकी जो वियान कंपणी है मुंबई स्थित इनका टाइप हुआ है केंद्रीन नाम की एक कंपणी है जो की लंडन स्थित है UK स्थित है ये केंदरीन कंपनी के ओनर जो है ये राजकुंद्रा इनके ब्रदरिन लोही है और इस केंदरीन कंपनी का एप है जो की होट शॉट्स इस नाम से चलता था इस होट शॉट्स पर ये जो भी कंटेंट क्रियेट किया जाता था ये कंटेंट राजकुंद्रा और केंदरीन की कंपनी खरीदती थी और उसको पब्लिश करती थी होट शॉट्स नाम के एप के जरीए हाला कि ये कंपनी केंदरीन और हॉट शॉट्स लंडन में रजिस्टर्ड है लेकिन इसका पूरा कॉंटेंट क्रियेशन ये राजकुंद्रा इनके मुंबई स्थित ऑफिस से किया जाता था इसका पूरा अकाउंट मैनेजमेंट पाइरसी रिलेटेड इशू ये सारे के सारे वियान के ओफिस से मुंबई से ही किये जाते थे सुरा जोजा अब ये जो पूरा मामला है इसके तार केमरिन कंपनी लंडन से भी जुड़ रहे हैं और वो कंपनी जो है वो राजकुंद्रा के भाई की है पुखता सबूत मुंबई पुलिस के क्राइम ब्रांच के पास है और इसलिए फिर ये गिरफ्तारी हुई है जी बिल्कुल मुंबई पुलिस को काफी पुक्ता सबूत मिले हैं इसके साथ-साथ पांच कुछ ऐसे ग्रूप्स की जानकारी मिली है जिसमें है एचेस टेकडाउन एचेस अकाउंट और एचेस ऑपरेशन इस तरह के ये ग्रूप्स बनाए गए थे जिस ग्रूप का इस्तमाल कर यह लोग जो रणनीतिया है वो तैय करते थे जैसे एचेस अकाउंट से उसके अंदर ये बताया लगा जाता था कि कोई वीडियो है उस अपने अपनी कस्टेडी में ले लिया है जिसे अब एफसल भेजा जाएगा और उसके अंदर और भी कितने चैट्स है क्योंकि जब यह मामला सामने आया था उस वक भी राजकुंद्रा का नाम सामने आ रहा था लेकिन पुलिस कुछ सबूतों का इंतजार करे थी ऐसे में जाहिर सी बात है राजकुंद्रा ने कई सबूतों को मिटाया होगा इन सारी चीजों को रिट्रीव करने के लिए अब इनके फोन को एफसल भेजा जाएगा जिससे जितने भी चैट्स हैं पुरानी हिस्ट्रीज हैं या फिर फोटोज हैं और जितने अकाउंट्स की सब्सक्त में है पूछताच होगी सबी आरोपियों को आमने सामने बिठाया जाएगा कई और उल्जेवे तार सुल्जे की बड़ी खबर यही है कि राजकुंद्रा को 23 जुलाई तक पूरस हरासत में भेज़ दिया गया है क्राइम ब्रांच उनसे पूछताच कर रही है और पार होता था पॉन फिल्म का रैकेट लंडन तक फैला हुआ है लंडन में राजकुंद्रा का भाई है जो एक कंपनी चलाता है और वहीं से यह फिल्में अपलोड होती थी OTT प्लाटफॉर्म पर और होटशॉट एप पर गिरफतार आरोपी अश्लील फिल्म बनाकर बेच रहते लड़कियों को ब्लाक मेल किया जाता था वेब सीरीज के नाम पर एक्टर्स एक्ट्रेस को लालच दिया जाता था अब तक नौ आरोपियों की गिरफतारी हो चुकी है इस पूरे मामले में जबरन फिल्म बनाने के भी आरोप सामने आए हैं जिन एक्ट्रेस को लिया हुए हैं तो बड़ी बातें कई मॉडल्स ने अश्लील फिल्मों को लेकर शिकायत की थी और उसी के बाद ये पूरा मामला दर्ज किया गया था जाच पूश्टाच और सुबूत के आधार पर राज कुंद्रा की गिरफतारी हुई और राज कुंद्रा की गिरफतारी के बाद मॉडल और अभिनेत्री सागरिका शोना सुमन ने एबी पी न्यूस से खास बात चीत की सागरिका वही अभिनेत्री हैं जिनोंने फरवरी महिने में ही राज कुंद्रा पर पॉन्ड फिल्म रैकेट में शामिल होने का आरोप पॉन्ड फिल्म रैकेट मामले में मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच ने राज कुंद्रा को आखिरकार गिरफतार कर लिया आज से 6 महिने पहले मुंबई की एक मॉडल अभिनेत्री ने राज कुंद्रा का नाम लेकर आरोप लगाया था कि उन्होंने कई लड़िक्यों क को ऑडिशन के लिए बुलाया था न्यूड ऑडिशन की बात कही थी उसकी बात आज सच साबित हुई हमारे साथ सागरिका सुमन हैं उनसे बात करते हैं सागरिका हमें बताएं कि जिस परकार से ये पॉर्ण फिल्म रैकेट का खुलासा हुआ इसमें अब 10 से अधिक लोगो ढूंड निकालेंगी यह सब चीजे जो भी एविडेंस हैं और अभी आप देख रहे हैं आपके सामने से पूछा गया विकास फरवरी में मैंने जो कहा था वह सच हो गया विकास सचाई जो होती है वो कभी छुप नहीं सकती मुंबई पुलिस ने पॉन्ड रैकेट का मामल कि बहुत बहुत सारा नाम हो जाएगा बहुत पैसा कमाल हो गया विकास कोबीट का टाइम चल रहा था और लोगों के पास काम नहीं था तो उन्हें लगा था शायद मैं ऐसा ओफर दूंगा तो यह एकसेप्ट कर लेंगी और पहले तो उन्होंने मुझे वैब सेरीस के लि आप काम करने वाली हो मैंने का सौरी मैंने काम के लिए हानी किया फिर वो वल्गर बाते भी करने लगे थे कॉल पे और जो वीडियो कॉल पे थे वो तीन लोग थे एक का फेस रीविल नहीं और ता आई तिंग सो राज कुंदरा जी होंगे बट यह बहुत ही गलत बात है इ अब को अपरोच किया था फिर्श मैं तो मैं तो में पकामच जी से बात हुई थी तो उन्होंने मुझे वेब सीरी से के लिए ओफर किया फिर जानने की कोशिश करने लेगी कि आखिर यह कौन लोग है और क्या बात है फिर मैं ने कहा यह किस की कमपनी और लेपसाइट ने तो नहीं राच्च झूदरा जी का नाम लिया था तो मैं शौक्ट हो गई मैंने फिर क्लियर किया कि यह वहीं राच्च फिर्टी के हस्बंड है तो उन्होंने का था जी हाँ आप उनकी बहुत सारी कंपणी हैं और बहुत सार। साइट चल रहा उनका आप देख सकते हो नेट पर उनकी बड़ी कंपनी और वेब सीरीज बनाने वाले हम लोग बट जब वीडियो कॉल पर यह सब बात चल रही थी तो फिर उन्होंने दूसरी बात स्टार्ट कर दी कि हमारा होट स्पोर्ट करके कोई लाइफ चैनल है वहाँ आई थी और सामने तीन व्यक्ति थे तो कौन लोग थे आप किसी के पहचान कर पाई किसके जैसे दिखते थे और जो बीच में बैठे थे वह कंप्लीट और राजकुंद्रा ही थे कंफर्म मैं इस बात के लिए और सबके फेस रिविल नहीं हो रहे थे विकास मास्क लगवा कैसे यह काम करता है और भी बताए कि बहुत सारे मुंबई के और भी मॉडल एक्टर इसमें काम करते हैं यह तो नहीं पता सर बट जब मैंने उनका वेबसाइट वेगा देखा तो देखा मैंने बहुत साही लड़कियों को उनके कोई चैनल होट सौट्स करके 20 लाक उसमें स सिती थी तो बहुत साही लड़किया की होगी ऐसी काम तो मैंने तो मैं तो भूल चुकी थी बैड एक्स्पिरियंस समझ कि बट मुझे लगा कि मुझे सामने आना चाहिए और सी आप देख सकते हैं जो मैंने फरवरी में लगाएं थे वह सच हो गया तो आपने सुना एक और मॉडल जिस लड़की को अप्रोच किया गया और वीडियो कॉन्फिरिंसिंग के जरीए उससे कहा गया कि न्यूड ओडिशन दीजे तमाम हमारे रिपोर्टर्स हमारे साथ बने हुए जितेंद्र दिक्षित सूरज ओज अमृतियुंजे जितेंद् एक मॉडल सामने आती है जिसे मृतियुंजे ने बात की और वो यह कह रही है कि राजकुंद्रा सामने बैटे हुए ते इसका मतलब तो पूरी तरह से पुखता तरीके से ये पूरा रैकेट सोची समझी साजिश के सह तहत चलाया जाता था और इसको बाहर के देश से अपल गैया कि जो पुलिस बता रही है Гेनावशिष्ट की गिरफतारी के बाद में उमेश कामत का नाम आया और उमेश कामत ही वो शक्त है जो की गेनावशिष्ट की ओर से रेकौर्ड किये वीडियो को वी ट्रांसफर के ज़रिए युके के सरवर पर भेजते थे और वहां से इन पर नहीं आ रही है उनके साथ में भी ऐसा ही अनुबह हुआ है और मुंबाई पुलस को इस तरह के सबूत मिले है जैसा कि आपने जॉइन कमिशनर की प्रेस कॉंसर्स में भी सुना कि लड़कियों को लालच दिया जाता था कि आपको काम दिलाएंगे आपको वेब सिरीज में काम मिलेगा और उस बहाने उनको पॉन फिल्म उनसे शूट करवाई जाती थी पॉर्नोग्राफी का शूट करवाया जाता था उनके साथ में जैसे कि इस लड़की को जब पहले ऑडिशन के लिए बुलाया गया और इसको कहा गया कि अब आप निउड होकर शूट कीजे तो इस लड़की ने मना कर दिया लेकिन यही तरीका था यही मोल्डर्स ऑप्राइंड़ाई थी दूसरे लड़कियों का अप्रोच करने की और उनका उनकी फॉन फिल्म बनाने के लिए जी जितेंद्र आप बने रहे हैं इसका मतलब तो ब्लैक मेलिंग का भी मामला बनता है न उसके बाद पॉनोग्राफी शूट कर आते हैं सूरज जोजा जी बिल्कुल यह पूरा मामला मानो एक मानो यह पूरा मामला एक प्रोफेशनल तरीके से किया जाता था और इसमें बकाइदा ओडिशन होता था ओडिशन में आपको पहले तो नियूट सीन के बारे में इतनी अंधेरे में रखते थे बाद में आप उसको लीगल रेमेडी के नाम पर ब्लैक मेल करते थे कि अगर आपने यह एक्रिमेंट साइन करने के बाद भी अगर काम नहीं किया तो आप आप पर लीगल कारवाई करेंगे तो इस तरह से पूरा मामला मतला विक्टिम्स को काम करने के लिए प्रेरित किया जाता था उन्हें फोर्सफुली उनसे काम कराया जाता था उन्हें 20 मिनिट का शॉट्स बताया जाता था लेकिन नियूरीटी के बारे में उन्हें जानकारी नहीं दी जाती थी इतना ही नहीं जाच में भी पता चला कि राज कुनरा जिस तरह से बॉ यूसर थे कलाकार भी जमा कर लिये थे साथ ही इनको ये पता था कि अगर इन सारी वीडियो को मैं भारत से अपलोड करता हूं तो इसका IP एड्रेस या फिर जहां से भी अपलोड होगा वह भारत के कानून में आएगा हम फश सकते हैं इसी वज़े से शूटिंग यहां पर होत पर वो काम करना जो की कानूनन अपराद है अब शिकंजे में हैं राजकुंद्रा क्राइम ब्रांच अपना काम करेगी और उसके बाद कोट करेगा आप तीनों कई बहुत-बहुत धन्यवाद इस पूरी जानकारी के लिए जमू कश्मीर में जिस बदलाफ के लिए दशकों से संघष चल रहा है सेना और एंजियोज मिलकर मुहिम चला रहे हैं वो कोशिश अब साकार होती दिखाई दे रही है हम आपको दिखाते हैं कि महिला शक्ति से आतंक को मूतोर जवाब देने में कैसे महिलाएं आगे आई है हमारी एक्सलूसिफ रिपोर्ट देखी बदल रहा है जम्मू कश्मी महिला सशक्ति करण से आतंक को मूतोर जवाब देश के लिए हम भी एक हैं सेना जो की काम कर रहे हैं जिसको वाड़ा में गूँचती थी आतंक की गोलियों की आवाज बहाब, अमन, विकास और तरक्की के तराने श्रीनगर से करीब एक सौदस किलोमेटर दूर ये है कुनन पोश्पुरा इलाका यहां महिलाएं तिरंगा बनाने के बड़े ओर्डर पर काम कर रही है कुपवाड़ा के कुनन पोश्पुरा इलाके में जन सिक्षण संस्थान योजना के तहत इन महिलाओं को सिलाई और कटाई की ट्रेनिंग दी जा रही है कुल चालीश महिलाओं को ट्रेनिंग दी जा रही है सेंटर में कुनन बवाकुंड और इसके आसपास के गाउं की लड़कियों को टेलरिंग, कटिंग और फैशन डिजाइनिंग का काम सिखाय जाता है बात सिर्फ महिलाओं को दी जा रही ट्रेनिंग की ही नहीं बलकि इसके पीछे चीपे संदेश की है जो कश्मीर को आतंक की आग में जोपने की साजिस रचने वालों के लिए है सेना के साहूग से 60 में से ऐसे 40 सेंटर कुपवाडा में चल रही है हर तरह के स्किल महिलाओं को सिखाय जा रही है को इनको हम – पर पर स सर्टे गी में का एक सेसमेंट होता है अफ्टर मन्त इनके एक्जाम्स होते है और कोर्स कम्पिलिशन के वई हैर इनके इंट्रेल एक्षिल आग्जाम्स होते है वाड़ा जैसे इलाके जहां विकास की राह में आतंक के कांटे है युवाओं को रास्ते से भटकाने वाले देश के दुश्मन है जो 2014 से 2018 तक 524 युवाओं को आतंग की रास्ते पर धकिल चुके हैं जहां आतंग की गुसपैट सबसे आसान है वहाँ इस तरह की पहल कुछ सफल बना पाना आसान नहीं था इस बदलाव के लिए दशकों से एंजी और सेना कोशिश कर रही थी पहले ऑपरेशन सगभावना के जड़िये लोगों का विश्वास सेना ने जीता और अब सेना और एंजी ओ के मेहनत रंगलाती दिख रही है एक छोटे से गाउं से सही लेकिन बदलाव के बैयार बहने लगी है झालोगों के जड़ जड़िये लोगों के रही है झालो लोगों के लिए रही है झाल झाल